यूक्रेन की सीमा पर बढ़ती रूसी फौजों की तैनाती के साथ बढ़ रहा है अंदेशा और तनाव भी। एक तरफ है अमेरिका जो कह रहा है कि रूस यूक्रेन पर हमला कर सकता है और दूसरी तरफ है रूस जो कह रहा है कि फिलहाल हमले की तैयारी तो नहीं है। पर इन सब के बीच बहुत कुछ चल रहा है। चेतावनी का दौर, प्रतिबंध की धमकी, आपसी गोलबंदी और कूटनीति। इन सबके बीच क्या रूस और यूक्रेन में युद्ध की तैयारी भी चल रही है? देखेंगे कवर स्टोरी में। रूस अमेरिका के बीच बढ़ते तनाव के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने आशंका जताई है कि रूस यूक्रेन पर अगले महीने हमला कर सकता है। उन्होंने ये बात यूक्रेन के राष्ट्रपति वोल्दिमीर ज़ेलेंस्की के साथ फोन पर बात करते हुए कही। इधर नेटो में यूक्रेन को शामिल ना करने की रूस की मांग ना माने जाने पर रूस ने कहा कि मौजूदा संकट के सुलझने के आसार कमी नजर आ रहे हैं। तनाव तब से बढ़ा है जब से यूक्रेन सीमा पर एक लाख रूसी सैनिक जमा है। लेकिन रूस लगातार कह रहा है कि वो युद्ध नहीं चाहता और ऐसे हालात में पश्चिमी ताकतें रूस पर कड़े आर्थिक प्रतिबंध लगाने की चेतावनी दे रहे हैं। जर्मनी ने कहा है कि रूस किसी भी तरह का आक्रामक रवैया अगर अख्तियार करता है तो उसकी अहम गैस पाइपलाइन नॉर्ड स्ट्रीम टू को खुलने नहीं दिया जाएगा। वहीं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि रूसी और यूक्रेनी नागरिक एक दूसरे के बेहद करीब हैं और यूक्रेन को नेटो ज्वाइन नहीं करना चाहिए। सोवियत संघ के विघटन के बाद बने कई देश पिछले 20 सालों में नेटो में शामिल हो चुके हैं। रूस इसे अपने लिए खतरा मानता है। पर अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा है कि यूक्रेन एक स्वतंत्र देश है, अपनी सुरक्षा के लिए उसे नेटो में शामिल होने का पूरा हक है। हालाँकि रूस और अमेरिका दोनों ही कह रहे हैं कि अब भी संकट को बातचीत से सुलझाने के रास्ते पूरी तरह से बंद नहीं हुए हैं। और रूस ने कहा है कि उसे उम्मीद है कि आने वाले हफ्तों में इसे लेकर उसकी ब्लिंकन से मुलाकात होगी। लेकिन रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के मन में क्या चल रहा है, क्या होगा उनका अगला कदम? क्या वो पूर्वी यूरोप में नेटो के बढ़ते कदम को रोकना चाहते हैं या फिर यूक्रेन पर हमला करने का वो मन बना चुके हैं? बीबीसी संवाददाता स्टीव रोजनबर्ग की मॉस्को से ये खास रिपोर्ट।
दुनिया के देश अभी तक नहीं समझ पाए हैं कि पुतिन क्या सोच रहे हैं, वो क्या प्लान कर रहे हैं, यूक्रेन और यूरोप को लेकर वो क्या चाहते हैं। रूस अपनी ताकत दिखा रहा है। ये एक तरह की राजनीतिक उथल-पुथल है। सैन्य अभ्यास और सैकड़ों हजारों रूसी सैनिकों के यूक्रेन सीमा पर तैनात होने से रूसी आक्रमण का खतरा बढ़ा है। साथ ही बढ़ी है रूस की मांगें भी।
We just ask our
हम अपने नेटो सहयोगियों से बाहर जाने के लिए कह रहे हैं, हमारी सीमा से बाहर जाएँ, सोवियत विघटन के बाद के देश से वापस जाएँ, क्योंकि ये रूसी लोगों और रूसी नागरिकों को डरा रहा है। अब समय खत्म हो रहा है।
to Russian people, Russian citizens.
एक उलझन और है, रूस इस मांग पर अड़ा है कि यूक्रेन को नेटो से नहीं जुड़ने दिया जाए। अमेरिका इस मांग को खारिज कर चुका है, तो अब क्या होगा?
What happens next depends
आगे क्या होगा वो इस बात पर निर्भर करता है कि अमेरिका ने रूस को यूरोप के सुरक्षा से जुड़े मुद्दों पर जिस बातचीत का प्रस्ताव दिया है उससे पुतिन संतुष्ट होंगे या नहीं। लेकिन कई लोगों को डर है कि पुतिन यूरोप की सुरक्षा को तोड़ना चाहते हैं।
expect long-term friction between Russia and the West.
दूसरे विश्व युद्ध के दौरान लेनिनग्राद की घेराबंदी को याद करने वालों में पुतिन कल अकेले दिखे। यूरोप को एक नई जंग का डर सता रहा है, लेकिन रूस जो अभी कर रहा है वो लोगों को डराने की कोशिश है या सच में एक बड़ा विवाद?
This is one of the reasons why I
यही एक कारण है कि मुझे नहीं लगता कि पुतिन यूक्रेन पर हमला करेंगे, क्योंकि अगर वो सैन्य कार्रवाई शुरू करते हैं तो हमें सबसे आखिर में इसकी जानकारी मिलेगी।
to learn about it.
जिन लोगों से हमने बात की उन्हें यूक्रेन और पश्चिमी देशों के साथ चल रहे शीत युद्ध के आक्रामक होने की उम्मीद कम ही है।
Россияне не хотят войны.
यूलाइना कहती है कि रूसी अब जंग नहीं चाहते। हमने देखा है कि ये कितना भयावह होता है। रूसी जनता अब युद्ध नहीं झेल सकती। उन्हें उम्मीद है कि उनके नेता भी ऐसा ही सोचते हैं।
वैसे रूस बार बार यही कह रहा है कि उसका इरादा यूक्रेन पर हमले का नहीं है। वो बस ये नहीं चाहता कि पूर्वी यूरोप के देशों को नेटो में शामिल किया जाए। वहीं अमेरिका कह रहा है कि मुद्दा नेटो में शामिल होने का नहीं, बल्कि रूस के आक्रामक रवैये का है। वहीं यूक्रेन की सरकार मान रही है कि रूस आक्रमण करने की स्थिति में फिलहाल नहीं लगता, लेकिन उसने आपात स्थिति के लिए तैयारी शुरू कर दी है। यूक्रेन की सेना इमरजेंसी के हालात से निपटने के लिए आम लोगों को भी हथियार चलाने का प्रशिक्षण दे रही है। बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग भी दी जा रही है। देखिए यूक्रेन से रिपोर्ट।
वासिल हरिहोरुक के लिए ये सामान्य वीकेंड की तरह ही है। वो टेरिटोरियल डिफेंस बटालियन के साथ ट्रेनिंग कर रहे हैं।
Я тренуюся кожну суботу.
मैं लगभग हर शनिवार को ट्रेनिंग करता हूँ, केवल उस दिन को छोड़कर जब बीमार रहता हूँ। बेशक ये बहुत कठिन है, लेकिन सैनिक हर मौसम में लड़ते हैं।
28 साल के वासिल कीव से हैं और लॉजिस्टिक्स के क्षेत्र में काम करते हैं। वो एक इमिग्रेशन सर्विस चलाते हैं, लेकिन खुद यूक्रेन नहीं छोड़ना चाहते, तब भी नहीं जब युद्ध होने की संभावनाएं काफी अधिक हैं।
Чи думав я коли що мені
क्या मैंने कभी सोचा था कि एक दिन मुझे यूक्रेन या अपने शहर की रक्षा करनी पड़ सकती है? जी हाँ, क्योंकि मैंने काफी अच्छे से इतिहास पढ़ा है।
बीते साल यूक्रेन ने आम नागरिकों को जंग में लड़ने की अनुमति दी थी। सोशल मीडिया पर इसके बारे में पढ़ने के बाद वासिल ने भी ट्रेनिंग लेने का फैसला किया।
З
2014 के बाद से मैं चाह रहा था, जैसे ही मैंने इसके बारे में पढ़ा, मैंने तभी भर्ती होने का फैसला किया।
А як тільки я побачив,
अगर चार पाँच साल पहले मौका मिलता तो तभी कर लेता।
був би два роки, я би два роки тому залучився, був би три, п'ять років тому, я би п'ять років тому залучився.
कीव के नजदीक एक जंगल में कम से कम 24-25 पुरुष और महिलाएं साप्ताहिक अभ्यास में भाग लेते हैं।
Базові піхотні навички, котрі ти не можеш отримати ні в якому тирі, ні в якому інструктора.
हम यहाँ पर सेना के मूलभूत कौशल को सीखते हैं जो कि शूटिंग गैलरी या कोई इंस्ट्रक्टर नहीं सिखा सकता, क्योंकि आपको समूह में अभ्यास करना होता है।
Це треба робити в колективі. І е, тут мотивовані люди, які е, допомагають.
यहाँ के लोग आपको प्रेरित और मदद करने को तैयार रहते हैं।
सैटेलाइट तस्वीरों से पता चलता है कि रूस ने यूक्रेन की सीमा पर एक लाख सैनिक इकट्ठा किए हुए हैं। हालांकि जरूरी नहीं है कि युद्ध हो, लेकिन वासिल जैसे वॉलंटियर्स कीव की हर चप्पे की रक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं।
Я готовий дати відсіч.
मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ। मुझे विश्वास है कि दुश्मन कीव तक नहीं पहुंच पाएगा। हम यूक्रेनी आत्म संगठन के मामले में हमेशा अच्छे रहे हैं। हम पहले होंगे जो यूक्रेनी सेना का समर्थन करेंगे।
Тими, хто підтримує ЗСУ в першу чергу.